हेलो दोस्तों, nifty और bank nifty analysis का इस वीडियो पे मैं आप सबके साथ मोस्टली ये शेयर करने वाला हूँ कि कल एक्सपायरी डे के लिए मेरा व्यू क्या है, कहाँ से मार्केट रिवर्स कर सकते हैं, क्या हो सकते हैं इसका इंपॉर्टेंट लेवल्स, और उसके साथ साथ हम ये भी देखेंगे with the help of advance price action, Fibonacci and harmonic कि आज इंटरडे पे ये जो भी मूव दिया, जो कि हमारा कल का वीडियो पे आप लोग देख सकते हैं कि एकदम प्रेडिक्टेड ही था कि इधर से मार्केट थोड़ा फॉल करेगा and then sharp up move देगा, वो मार्केट ने दिया, तो उसको हम कैसे ट्रेड कर सकते थे उसको हम वन मिनट का scalping strategy के माध्यम से देखने का कोशिश करेंगे कि कैसे हम ये वाला जो मूव हुआ इसको हम ट्रेड कर सकते थे और हमारा जो पर डे का टारगेट रहता है nifty पे 100 पॉइंट्स अप्रोक्सीमेटली हम कमा सकते थे। तो चलिए आज के एनालिसिस स्टार्ट करते हैं। पहले मैं दिखा देना चाहूँगा कि जो आप लोग मोस्टली देखना चाहते हैं वो ये है कि कल मार्केट कौन से लेवल से रिवर्स कर सकते हैं या क्या हो सकते है इसका इनवैलिडेशन लेवल। तो इसके लिए मैं बोलना चाहूँगा कि इधर से जो अगर मैं bank nifty को दिखा रहा हूँ, पहले 10 मिनट का चार्ट है ये, तो ये 10 या 15 मिनट जो भी है, तो इधर I think आपको दिख रहा है कि ये एक हार्मोनिक पैटर्न बना रहे हैं। तो ये जो जगह है लगभग अराउंड 41,970 के करीब करीब से मे भी एक रिवर्सल देखने को मिल सकते हैं। ओके, मतलब इस जगह के करीब करीब से एक रिवर्सल देखने को मिल सकते हैं, यानी कि एक अच्छा खासा रेजिस्टेंस है। तो अप्रोक्सीमेटली 42,000 या 41,970 के करीब करीब हो सकते हैं हमारे टारगेट। और जब ये नीचे आते हैं तो ये सी से डी पॉइंट का 38%, 50% एंड 61 हो सकते हैं हमारे तीनों टारगेट। ओके, ये होते हैं मोस्टली हमारा टारगेट डाउन साइड के लिए, इतना परसेंटेज वाइज अगर आप देखें तो। और bank nifty पे जो होता है nifty पे मोर और लेस सेम ही होगा। तो nifty पे अगर आप देखना चाहेंगे सेम चीज 15 मिनट्स का चार्ट पे, तो nifty पे ये जो 15 मिनट का चार्ट है, आज से शायद एक या दो हफ्ते पहले से मैं इसको डिस्कशन कर रहा था कि ये जो जगह था ये 17,901 ये हो सकता था हमारा एक फास्ट रेजिस्टेंस, जहां से मार्केट नीचे आया, हमारा फास्ट टारगेट 38% को क्लियरली हिट किया, 50% के करीब करीब जाने का प्रयास किया and then it reversed because it created ABC जो मैंने कल दिखाया। तो इसके बाद ये जब आप साइड पे जा रहे हैं, जो इससे पहले मैंने बहुत बार I think आप लोगों के साथ डिस्कशन किया था, वो था कि ये 18,052 का लेवल जो कि हमारा अप साइड पे जाएगा तो नेक्स्ट रिवर्सल जोन, तो मेरे लिए ये जो जगह है इसके करीब करीब हो सकते हैं हमारे रिवर्सल जोन। ओके, और अगर किसी कारण इसके ऊपर चला गया, क्योंकि मार्केट बहुत ही तेजी से जा रहे हैं, दिन का आखिरी पर भी इधर कुछ खास मोमेंटम का चेंज नहीं हुआ, तो अगर किसी कारण ऐसा इसको तोड़ के चला गया तो मे बी नेक्स्ट जो है हमारा बड़ा टाइम फ्रेम का जो टारगेट मैंने डिस्कशन किया था आप लोगों के साथ, जो वन मिनट का चार्ट पे जाकर दिखाता हूँ अभी, तो यह nifty का वन आवर का चार्ट जो इससे पहले मैंने डिस्कशन कर रहा था कि इधर से अप साइड जाएगा तो ये जो बी लेवल है बी के ऊपर जाएगा तो अराउंड 18,300 हो सकते हैं हमारा नेक्स्ट एक रिवर्सल जोन। ओके, तो ये 18,052 का जो लेवल मैं बोल रहा था पिछले एक डेढ़ हफ्ते से, वो हो सकते हैं हमारे इंपॉर्टेंट लेवल, उससे ऊपर गया तो ये जो वन आवर का चार्ट पे ये हो सकते हैं हमारे एक रिवर्सल जोन। तो अभी हम ये देखने वाले हैं चाहे निफ्टी हो या बैंक निफ्टी, आज ये सब जो भी मूवमेंट हुआ इसको हम कैसे ट्रेड कर सकते थे वन मिनट हो, थ्री मिनट या फाइव मिनट का चार्ट पे जाकर। बट उससे पहले मैं ये बताना चाहूँगा कि आप में से बहुत सारे लोग ये समझने का कोशिश कर रहे हैं कि ये हार्मोनिक क्या है, हार्मोनिक पैटर्न का मतलब क्या है, every this and that. Okay, तो मैं ये बोलना चाहूँगा ये हार्मोनिक मैं क्यों दिखा रहा हूँ इंस्टेड ऑफ Elliott Wave, क्योंकि आप में से बहुत सारे लोग Elliott Wave पे क्या करते हैं, कुछ गलती करते हैं। जैसे कि मैं अगर आपको बोलूं कि ये वन टू थर्ड हो गए हैं तो आप लोग इधर से रिवर्स ट्रेड करने का कोशिश करते हैं फोर्थ वेव के लिए, ठीक है। लेकिन Elliott Wave का रूल क्या है? रूल ये है कि इंपल्सिव जो वेव होगा, यानी कि first wave, third wave, fifth wave या फिर जो सी वेव, ये सबको ट्रेड करना। ओके, और इसके साथ साथ Elliott Wave जो है ये बहुत ही फ्लेक्सिबल है, लेकिन उसके बदले ये जो हार्मोनिक है ये भी Elliott Wave की तरह ही है। जैसे कि इधर से जिसको मैं एक हार्मोनिक पैटर्न कल दिखाया था और मैं एक्सपेक्ट किया था कि ये 38, 50 और 61% का जो लेवल है उसको हिट करेगा, जो ये किया अभी मैं दिखाता हूँ अभी। लेकिन ये सेम जो है इसको ही मैं as per Elliott wave one two three four five ऐसे भी मार्क कर सकता हूँ, राइट। या फिर ए बी सी अगर हो रहे हैं तो ऐसे मार्क कर सकता हूँ। तो Elliott Wave फ्लेक्सिबल होने के कारण मैं ये हार्मोनिक से भी दिखा रहा हूँ, सेम ही लेवल है, बट ये जो है ये थोड़ा और ऑब्जेक्टिव वे पे मैं आप लोगों के सामने प्रेजेंट कर रहा हूँ कि इधर से जहां से भी एक हार्मोनिक एक्टिव होगा जो कि सेम ही है Elliott Wave की तरह, but Elliott wave is a much more complicated thing. तो इसलिए क्या होगा कि आप लोगों के लिए एकदम आइडिया रहेगा जहां से भी ये हार्मोनिक एक्टिवेट है उस पॉइंट से ये सी, मतलब ये सी से डी का 38, 50 और 61 होते हैं नॉर्मली हमारा टारगेट, राइट। जो मैंने पिछला दिन का जो वीडियो था उधर भी मैंने दिखाया था, मतलब कल का वीडियो पे, ये जो कल का हमारा वीडियो था इस वीडियो पे मैंने ये डिस्कशन किया था कि इधर से मार्केट क्या कर सकते हैं। देखिए मार्केट ने ये 38, 50, 61 तक आ सकते हैं और इधर से इधर तक का अगर हम 38, 50% को देखेंगे तो ये देखिए सी से डी का 38 यानी कि फर्स्ट टारगेट जो था ये फर्स्ट टारगेट को इसने हिट किया, ये सेकंड टारगेट था हिट किया एंड ये थर्ड टारगेट तक नहीं आया। ओके, तो इसको अगर आप सब डिवाइड करेंगे Elliott Wave से तो आपको ये पता चलेगा कि ये 61 तक आएगा ही नहीं, ठीक है। बट अगर इसको आप 1, इसको 2, इसको 3 भी मानेंगे तब भी ये 2 से 3 का वही 38 50% तक आ रहे हैं। तो मोर और लेस सेम ही है, ऐसा कुछ खास अलग नहीं है कि जो मैं आपको दिखा रहा हूँ, बट मोर ऑब्जेक्टिव वे पे आप लोगों के सामने प्रेजेंट कर रहा हूँ ताकि हर कोई समझ पाए, आप लोगों को व्यू बनाने पे आसानी हो। ओके, और कल हमारा जो प्रेडिक्शन था वो एग्जैक्टली सही हुआ कि मार्केट थोड़ा नीचे आएगा देन ये ऊपर ही जाएगा, क्योंकि इधर से शार्प फॉल नहीं होगा, और मार्केट ने एग्जैक्टली वही किया। तो आई थिंक आप लोग अगर इसको भी फॉलो करेंगे तो आप लोगों को एक व्यू बनाने के लिए आसानी होगा कि इधर से मैं अगर ना नहीं ले पाया तो मैं इधर से बाई करूंगा पुट और डाउन साइड के लिए ऐसा गलती हमको करना नहीं चाहिए था। और जो दोस्तों इस वीडियो को, इस नॉलेज को फॉलो करेंगे, आई थिंक आप लोगों को कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ होगा आज का मार्केट पर भी, मतलब इतना अप डाउन फिर आप आखिरी पे इस पर कोई इशू नहीं हुआ होगा, राइट। लेकिन इतना एनालिसिस के बाद भी आप में से कुछ लोग हैं जो उल्टा सीधा कमेंट करते हैं, डिसलाइक करते हैं, मतलब प्रेडिक्शन इतना अच्छा होने के बावजूद भी। आई डोंट अंडरस्टैंड कि क्या प्रॉब्लम है इन लोगों का। तो जो भी है, चलिए अभी निफ्टी या बैंक निफ्टी का, जैसे कि आप में से बहुत सारे लोग बोल रहे हैं कि वन मिनट का चार्ट पे चलते हैं, और निफ्टी का भी मैं दिखा दूंगा, डोंट वरी। और ये वाला जो एक राइज या फॉल हुआ है उसको देखने का प्रयास करते हैं। तो अब हम चले हैं बैंक निफ्टी का वन मिनट का चार्ट पे, उसके बाद मैं निफ्टी का भी दिखाऊंगा, दोनों ही इंपॉर्टेंट है। तो इधर ये बैंक निफ्टी जो है ये चालू हो गया, ये क्या कर रहे हैं, थोड़ा नीचे आया, हमारा जो फिफ्टी परसेंट का लेवल था उधर से ऊपर जा रहे हैं, बस इतना ही, ठीक है। तो इधर से मार्केट एक्चुअली वही कर रहे हैं जो इसको करना चाहिए था कि ये थोड़ा नीचे आएगा ऊपर जाएगा, बट इधर जब आप साइड पे ये जा रहे हैं, ये कितना वे पे गए हैं, एकदम आई थिंक वेरी क्लियर कि इधर से ये जो है ये तीन वे पे ऐसा ऊपर गया था, तो ये जो तीन वेव मतलब ये काइंड ऑफ एन एबीसी मिलाकर ए में भी हमारा डब्ल्यू होगा, और ये जो है ये फिर से इधर तक एक एक्स बनाया है, इधर भी तीन वेव पे, एंड देन इधर इसके बाद फिर से ये एक kind of an ABC जो है, और सी के अंदर में भी पांच सब वेव इधर आई थिंक दिख ही रहे हैं। तो ये जो है ये डब्ल्यू एक्स वाई बनाया, एंड देन में भी मार्केट इधर से फॉल कर रहे हैं। तो ये डब्ल्यू एक्स वाई किसका है, ये है मे बी आपका ए वेव, ये बड़ा वाला आपका बी वेव, एंड देन बड़ा वाला सी वेव के लिए मार्केट आ रहा होगा, दैट्स इट. और ये सी और ए का जो टारगेट होते हैं मैं बहुत बार बता चुका हूँ, A is equal to C, that's it. तो इधर से ये सी आएगा, लगभग इसका जो लो है लगभग forty one thousand four eighty जो है उसको टच करेगा। अगर आप फिबोनाची से देखेंगे तब भी मॉडल सेम ही है, कुछ इस तरीके से भी देख सकते हैं forty one thousand four fifty five point eight five ऐसे करके आपको और मतलब एक्यूरेटली टारगेट मिल जाएगा। देन मार्केट जो था इधर से ये थोड़ा इस लेवल को टच किया, काइंड ऑफ एन एबीसी बना, चाहे इसको फोर्थ वेव बोलिए या फिर हार्मोनिक का फिफ्टी परसेंट का लेवल बोलिए, मॉडल सेम ही है, ठीक है, क्योंकि प्राइस तो एक ही है, आप चाहे कैसे भी इसको एनालिसिस करें, but Elliott wave is far more advance. तो इसके बाद मार्केट ने क्या किया, एबीसी बना एंड देन शार्पली चला गया। तो ये इसको जब मैं देख रहा था कि ये एक kind of an A B C बना रहे हैं, तो ऐसे आप देख सकते हैं जैसे मैंने दिखा है, या फिर जो मेरा एक दूसरा जो मतलब जब मैं लाइव मार्केट को देख रहा था, व्हाट आई वाज थिंकिंग कि मे बी एक पॉसिबिलिटी है कि ये जो है कुछ इस टाइप का एक ट्रायंगल में भी इसने बनाया। तो मेरे हिसाब से जो था कि ये जो है ये मे भी आपका काइंड ऑफ एन ए, ये मे भी आपका एक बी, बी के अंदर ये कुछ इस तरीके का एक पांच वेव है। ऑफकोर्स ये kind of an odd scenario है, मैं बस ये दिखा रहा हूँ। देन ये सी के लिए ये जो है मे बी one two three four five ये पांच सब वेव ऐसा कुछ बनाया होगा जो मुझे लग रहा था। अब ये क्यों मैंने ये पॉसिबिलिटी सोच, सोचा था, उसके पीछे कारण एक ही है, क्योंकि इधर ये अगर ए है, ये अगर मैं बी मार्क करूं तो ये सी के अंदर इधर फाइव वेव क्लियर नहीं था, ठीक है। हाँ परसेंटेज जो था वो ठीक ही है, बट फिर भी फाइव वेव क्लियर नहीं दिख रहा था, इसलिए मैंने सोचा कि मे भी एक पॉसिबिलिटी ये हो सकते हैं।
बट अगर आपको इतना कुछ एनालिसिस या इतना कुछ एडुकेशन का जरूरत नहीं है तो इसको परसेंटेज वाइज इतना देखिए। और इधर और एक चीज़ मैं बताना चाहूँगा, ये अगर आपका ए है, ये बी है, ये अगर आपका सी है, तो इधर सी जो है और ए का नॉर्मली आप लोग पढ़े होंगे, सी और ए टाइम वाइज क्या लेते हैं, एक दूसरे का बराबर का टाइम लेते हैं, राइट। बट इधर अगर मैं ये दिखाऊं कि नहीं इसने क्या किया, तो प्राइस पैटर्न के साथ टाइम को तो देखना चाहिए। ये अगर आपका ए है, ये अगर आपका बी है, तो सी वेव जो है आप देखेंगे लगभग ये two times of wave A, ये इतना समय लगभग लिए हैं। या फिर आप अगर जो मैं बी वेव इधर मैं मार्क कर रहा था इस पर्टिकुलर जगह को देखेंगे तो ये इसका लगभग 50% या 61% का टाइम लिए हैं। तो मेरे लिए अगर ये ए है, ये बी है, तो ये सी जो है ये कितना समय लिए हैं, वेव ए का टू टाइम्स टाइम लिए हैं। ओके, तो ये प्राइस पैटर्न टाइम को मिलाकर ही आपको चलना है, तभी जाकर आप प्रॉपरली समझ पाएंगे कि कहाँ पर क्या बन रहे हैं। प्राइस और टाइम का कॉन्फ्लुएंस को आपको देखना ही पड़ेगा, और नहीं तो एटलीस्ट सब वेव को तो क्लियरली पता चलना चाहिए अलॉन्ग विथ फिबोनाची। और भी बहुत कुछ है पैटर्न को कंफर्म करने को, बस मैं ये एक दो चीज़ ही दिखा रहा हूँ क्योंकि एक वीडियो पे उतना कुछ मैं डिस्कशन नहीं कर पाऊंगा। तो और nifty की अगर आप बात करें तो वो भी मैं दिखा देता हूँ। तो ये जो nifty है ना, इधर भी ये एकदम I think it was quite clear कि ये जो था ये मे भी आपका एक वन था, ये टू था, ये जो था मे भी आपका एक kind of an third wave था, ये एक काइंड ऑफ एन मतलब ट्रायंगल फोर्थ वेव, एंड ये जो था फिफ्थ, एंड then फिर से ए किया, ये जो है बी किया, एंड then one two में भी ये थ्री फोर फाइव मिलाकर ये सी किया। और उसका जैसा होना चाहिए था बैंक nifty शार्प जाना, हमारा nifty ने भी क्या किया कि इधर से ये आपका kind of an may be one, ये जो है काइंड ऑफ एन वही सेम चीज़ A B one two three four five करके सी, तो ये वन टू या वन और ए टू और बी ऐसे भी देख सकते हैं। Then ये थ्री और सी के लिए मार्केट ऊपर चला गया, that's it. जो हमारा प्रेडिक्शन भी था कि मार्केट थोड़ा सा नीचे आएगा आज के लिए, then फिर से ऊपर ही जाएगा, और मार्केट ने मोर और लेस सेम ही किया और मार्केट ने एग्जैक्टली वही किया। कल का वीडियो भी देख सकते हैं जो दोस्तों मिस कर गए हैं तो वो बहुत ही एक इंपॉर्टेंट और वैल्यूएबल वीडियो था। और आखिरी पे ये हो जाने के बाद जैसे कि मैं दिखाता हूँ ऑप्शन का जो डाटा है वो भी मैं दिखाना चाहूँगा। तो आखिरी पे हम ये जो ऑप्शन की बात कर रहे थे, ये जो सिक्सटीन फेब का जो है, जो मैंने आठ तारीख को ही डाला था, बहुत बार दिखा भी चुका हूँ कि ये एट फरवरी को डाला था तीन बजे के करीब करीब। तो इधर जो है ये अगर एक लाख का ट्रेड मान के चलूँ तो ये फाइव परसेंट का आसपास मुझे प्रॉफिट हो रहे हैं। ये थोड़ा इधर ज़्यादा दिखा रहे हूँ मैं भी, बट ओवरऑल जितना आप कैपिटल रिजर्व रखना पड़ते हैं सब कुछ मिलाकर ये अराउंड फाइव परसेंट वीकली ट्रेड से मिल रहे हैं। ओबियसली ये बहुत ही अच्छी बात है, लेकिन वीकली पे अगर तीन परसेंट भी अगर वीकली पे मिल रहे हैं it is good enough, okay. क्योंकि मंथली का जो हमारा टारगेट है वो टेन परसेंट का टारगेट रहते हैं, जो कि बहुत ही रियलिस्टिक टारगेट है। अगर आप Elliott Wave के साथ मिलाकर करेंगे तो ये इससे ज़्यादा भी हो सकते हैं आराम से। तो वो जो जगह है उस पर अभी भी हम हैं और इधर इसको बुक कर लेना ही सबसे बेस्ट वे होगा। या फिर आप अगर इस ट्रेड को दस लॉट से करेंगे तो सब उसके सात या आठ लॉट आप बुक कर ले सकते हैं।
ठीक है। तो ऐसे करके भी चल सकते हैं मनी मैनेजमेंट करके। तो I hope कि मैं आप लोगों को ये कंप्लीट नॉलेज दे पा रहा हूँ, तो आप लोग भी लाइक और कमेंट के माध्यम से मुझे सपोर्ट कीजिए। तभी के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर।